हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम है अभिषेक वर्मा और स्वागत है आपका हमारे चैनल Study Class पे। जी हाँ, तो आज आपके लिए Study Class लेकर आए हैं mp deled का विषय जो कि है proficiency in english, जिसमें हम बात करने वाले हैं सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तरों की। जी हाँ, इसके पहले भी हम कई सारे वीडियोस ला चुके हैं जिसमें सबसे महत्वपूर्ण प्रश्नों की बात की है। तो आज एक इकाई के हम सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तरों की बात करेंगे। ये इस इकाई एक की इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की अंतिम वीडियो होगी। इसके बाद हम बढ़ेंगे इकाई दो पर। तो देखिए यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चंस हैं वो मैं आपको बताऊं, लेकिन उससे पहले सीधे सीधे बोल दूं कि भाई अगर चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल पर जरूर कर देना। साथ ही साथ अगर आप और वीडियो लेक्चर देखना चाहते हो दूसरे विषयों के तो आपको चैनल पे प्लेलिस्ट मिल जाएगी। प्लेलिस्ट चेक कर लीजिए, आपको प्रत्येक विषय का वीडियो लेक्चर मिल जाएगा बहुत ही डिटेल में। और नोट्स चाहिए तो दिए गए नंबर पर संपर्क कर दीजिए, आपको डिटेल नोट्स मिलेंगे। d.el.ed की परीक्षा पास हो सकते हैं, 80 से 90% भी स्कोर कर सकते हैं। चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं और बात करते हैं और देखते हैं सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या है। तो यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की बात करें तो वो है what are the main components of a language. किसी भी भाषा के मेन कंपोनेंट्स क्या होते हैं, यानी कि कोई भाषा जो बनती है उसके मेन कंपोनेंट्स क्या होते हैं। तो किसी भाषा के मेन कंपोनेंट्स की बात करें तो भाई वो क्या होता है कि in order to take up in task of teaching a language, भाई किसी भी भाषा को सिखाने के लिए अगर आपको आपका लक्ष्य मिला है किसी भाषा सिखाना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, it is important to know the aims of language. उस भाषा का आपको पहले लक्ष्य जानना पड़ेगा, उसे किस तरह से लिखते हैं ये जानना पड़ेगा। And the way it writes, किसी भी भाषा में लिखते कैसे हैं, किसी भाषा को सिखाने का लक्ष्य क्या है, ये जान लोगे तो ही अच्छी इंग्लिश पढ़ा पाओगे। और आप सभी तो भविष्य के टीचर्स हो तो आपको पता होना ही चाहिए। The purpose of any language is to express oneself the listeners. अपने आप को अपने श्रोता लिसनर्स को सामने एकदम अच्छी तरह से रखना, समझाना, यही तो कर्तव्य होता है एक किसी भी लैंग्वेज वाले का, जो लैंग्वेज बोलता है पढ़ाता है। अब आप लैंग्वेज भाई लिखकर बताइए या फिर ओरली समझाइए। जैसे यहाँ पर मैं आपको ओरल भी समझा रहा हूँ, साथ ही साथ रिटर्न भी। तो one who understand what has been said the language can be oral और रिटर्न एक्सप्रेशन। अब बात हो गई भाई कि भाषा का इंपॉर्टेंस क्या है, भाषा कैसे सिखाते हैं। अब बात करते हैं उसके कंपोनेंट्स की। तो बात करें उसके कंपोनेंट्स की तो भाई a language is comprised of five basic component, it has following codes. किसी भी भाषा में पांच बेसिक, पांच आधारित मुख्य कंपोनेंट्स होते हैं। कौन से पांच मुख्य कंपोनेंट होते हैं? तो भाई पहला डिक्शनरी। जी हाँ, डिक्शनरी यानी किसी भी भाषा का शब्दकोश जिसे कहते हैं डिक्शनरी। दूसरा साउंड सिस्टम, भाई उस भाषा का जो सिस्टम है साउंड यानी कि ध्वनि तंत्र जो है, यानी कि प्रोनाउंसिएशन जो है वो इंपॉर्टेंट है। तीसरा स्पेलिंग और अल्फाबेट, भाई स्पेलिंग और अल्फाबेट भी तो इंपॉर्टेंट है। किसी भी भाषा का स्पेलिंग, उसमें अल्फाबेट यानी कि उसमें जो ए बी सी डी जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। और उस भाषा का फॉर्म भी तो होगा, यानी उस भाषा को इस रूप में ही बोला जाता है, उस रूप में ही बोला जाता है। साथ ही साथ सिंटैक्स, उसका बोलने का तरीका भी। तो याद रखिए ये पांच बेसिक कंपोनेंट जो आपके सामने दिखाई दे रहे हैं, पांच बेसिक कंपोनेंट जो हैं उनमें सबसे इंपॉर्टेंट यही है। कौन कौन से भाई? Dictionary, sound system, alphabet, forms और सिंटैक्स। तो ये पांच जो है, यही पांच सबसे इंपॉर्टेंट है, परीक्षा की दृष्टि से आपको ध्यान रखना है। यही किसी लैंग्वेज के मेन कंपोनेंट होते हैं। अब ये अंग्रेजी भाषा पूछा है तो भाई इंग्लिश भाषा का कंपोनेंट है, ठीक। तो बढ़ते हैं चलिए अगले प्रश्न की ओर। तो बात करेंगे अगले प्रश्न की। तो अगला प्रश्न है what are the characteristics of English as a second language. जी हाँ भाई, इंग्लिश भाषा का कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है द्वितीय भाषा के रूप में। What are the characteristics of English as a second language, द्वितीय भाषा के रूप में अंग्रेजी भाषा की खासियतें क्या हैं। तो भाई अगर आपको क्वेश्चन ऐसा आया तो मैंने पहले भी कहा है कि चीटिंग कर लो, थोड़ा सा चीटिंग कर लो मतलब भाई क्वेश्चन में से कॉपी कर लो। कैसे करोगे कॉपी भाई? यहाँ पर सीधा सीधा दिया हुआ है क्या, the characteristics of English as a second language are as follows. Simple. तो भाई बचपन में भी तो ऐसा ही करते थे, what is your name, my name is, ऐसा है ना, तो यो भी यही करना है। तो देखिए चलिए बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर क्या है। तो सबसे इंपॉर्टेंट की अगर बात करें यहाँ पर तो देखिए भाई इंग्लिश यहाँ पर एक आइडियल लैंग्वेज होते हैं। सबसे पहले इंग्लिश जो द्वितीय भाषा है उसकी खासियतें क्या है। तो पहला कि इंग्लिश एक आइडियल लैंग्वेज है, English is a ideal language, English as a ideal language जो हमारे आदर्श भाषा का रूप है। और किसी भाषा को हम प्रोग्रेसिव, किसी भाषा को हम उन्नतशील तब बोलते हैं जब उस भाषा का कोई अतीत पास्ट रहा हो, प्रेजेंट वर्तमान है और उसका कुछ फ्यूचर हो। तो a language is called progressive if it has its past, present and future. यहाँ से एमसीक्यू भी बन सकता है, ये भी ध्यान में रखिए। किसी भाषा को हम प्रोग्रेसिव तभी कहते हैं जब उसका अपना खुद का भाई पास्ट हो, प्रेजेंट हो या फिर फ्यूचर हो, तभी उस भाषा को हम प्रोग्रेसिव कहते हैं। ठीक, बढ़ते हैं तीसरे की तरफ। भाई English has its own system of words, phrases and sentence. भाई अंग्रेजी भाषा का अपना स्वयं का जो है शब्द मंडल है, जी हाँ, शब्दकोश है, उसमें फ्रेजेस हैं, सेंटेंसेस, वाक्य हैं। ठीक, तो ये इंग्लिश में अपने आप है, कोई से चुराया नहीं है। अंग्रेजी भाषा जो है वो स्वयं के तंत्र से बना हुआ है, स्वयं का उसका अपना एक सिस्टम है, ये बात ध्यान रखना आपको। ठीक है, वही देखिए the phonemes, morphemes and syntax which are the parts of a language structure are its own. अंग्रेजी भाषा में जितने भी सिंटैक्स हैं, फोनेटिक्स हैं, जो कहावतें हैं या जो भी प्रोनाउंसिएशन है वो सब इसी भाषा है, किसी और भाषा से लिया नहीं गया है। साथ ही साथ वही बात करें अगला तो English has its own grammar. भाई अंग्रेजी का अपना खुद का व्याकरण है, खुद का एक व्याकरण है और वो भाषा उन्नतशील मानी जाती है, बहुत अच्छी मानी जाती है जिसका अपना खुद का व्याकरण हो, शब्दकोश हो, सिंटैक्स हो, प्रोनाउंसिएशन हो। English has its own script, इसका खुद का स्क्रिप्ट है। साथ ही साथ English has a vast treasure of literature which touches every part of life. और अंग्रेजी जो है एक खजाने की तरह है, साहित्य का खजाना है जो हमारे जीवन के हर एक पहलू को छूता है, यानी it touches the every part of a life. तो ये कैरेक्टरिस्टिक्स है, ये सारे सात गुण है भाई किसके, ये सातों गुण है अंग्रेजी की भाषा के एज ए सेकंड लैंग्वेज। अंग्रेजी भाषा को द्वितीय रूप में देखें तो हमें यही सब देखने मिलता है। तो वही बात करें अगर भाई एक और क्वेश्चन की, तो यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन बता देता हूँ, ज़्यादा डिटेल में नहीं समझाऊंगा। क्वेश्चन क्या है कि how can the skills of the learners be improved.
सीखने वाले की स्किल, सीखने वाले की जो कला है, उसका जो कौशल है, कैसे सुधारा जाएगा? तो बार बार प्रैक्टिस करवा के। सबसे इंपॉर्टेंट भाई क्या है कि प्रैक्टिस, भाई प्रैक्टिस करेंगे तो ही सीख पाएंगे, ठीक। प्रैक्टिस के बाद दूसरी चीज़ कौन सी इंपॉर्टेंट है भाई? कंसिस्टेंसी। भाई रोज करना पड़ेगा, ऐसा नहीं कि एक दिन स्कूल गए भाषा सीखने, अगले दिन जा ही नहीं रहे, तो भाई इससे कंसिस्टेंसी नहीं आने वाली। तो ये दो चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं, प्रैक्टिस, कंसिस्टेंसी, और तीसरा आप कंसंट्रेशन बोल सकते हैं भाई, ध्यान होना चाहिए, कंसंट्रेशन, ठीक। तो ये तीन चीज़ें रहेंगी तो पक्का भाई किसी लर्नर के स्किल जो है इंप्रूव हो जाएंगे, उसे लिखने का वर्क, प्रैक्टिस का वर्क, ओरल वर्क, ये सब देते रहना चाहिए, ठीक। तो ये हो गया क्वेश्चन। अब बढ़े अगर अगले क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आखिरी क्वेश्चन हमारा इस यूनिट से सबसे इंपॉर्टेंट में। तो देखिए, तो हमारा क्वेश्चन क्या कहता है भाई, हमारा क्वेश्चन कहता है what are the pre conditions for teaching a new language. भाई किसी भी नई भाषा को पढ़ाने के लिए पूर्व परिस्थितियां क्या होनी चाहिए। मतलब मैं किसी स्कूल में मान लीजिए पढ़ाने जा रहा हूं, किसी स्कूल में पढ़ाने जा रहा हूं, तो मेरे सामने कौन सी परिस्थितियां होनी चाहिए पहले तो, या मुझे किस तरह की तैयारी करके जाना चाहिए, ये सवाल यहाँ पर पूछा है। तो भाई किस तरह की तैयारी करके जाना चाहिए ये सवाल पूछा है, तो चलिए उसका जवाब भी देख लेते हैं। कोई भी जो भाषा जो होती है वो हमारे जीवन का एक बहुत ही अच्छा ईमानदारी या फिर हम कह सकते हैं अभिन्न अंग होना चाहिए। Language is such an essential part of everyone's existence. हम सभी के अस्तित्व का एक बहुत ही ज़रूरी भाग है। That is impossible to imagine life without it. और बिना भाषा के भाई जीवन इमेजिन कर पाना, जीवन की कल्पना कर पाना भी मुश्किल है। There is no possible life without language. The process of language learning specifically is the language at issue is not native to the learners. अब किसी भाषा को सीखने के लिए वहाँ के जो लोकल लोग हैं उनके लिए तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन भाई अगर नई भाषा सीखना है, उदाहरण के तौर पर अगर हम महाराष्ट्र में जाए और मराठी भाषा सीखना है, तो वहाँ पे जो हमारे साथ पहले से महाराष्ट्र में जो बच्चे रह रहे होंगे वही उनके लिए तो बड़ा आसान होगा सीखना, लेकिन हमारे लिए थोड़ी सी कठिनाई जाएगी। हमें प्रोनाउंसिएशन में, हमें लिखने में कई प्रकार की दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। तो ये ध्यान वाली बात यह है कि एक नई भाषा सीखने के लिए सबसे पहले तो आपको उस भाषा से फैमिलियर होना पड़ता है, उस भाषा से आपको इंटरेक्ट करना पड़ता है, और ये भाषा जो होती है नेचुरल होती है, यानी कि आप धीरे धीरे सीखते हैं, ऐसा कोई एक दिन दो दिन में नहीं सीख रहे आप, समय लगेगा आपको सीखने में। साथ ही साथ ये जो भाषा होगी, यह भाषा आपको जन्म जन्मांतर तक याद रहेगी। भाई जन्म जन्मांतर मतलब अगले जन्म तक तो नहीं, बस मतलब आप जब सीख लिए तो इसको कभी भूल नहीं पाएंगे, ऐसा होगा। तो while discussing nature of a language it is worth mentioning that it is only for man that has divine gift has been bestowed. भाई इस पूरे पृथ्वी पर सिर्फ इंसान ही तो है जो भाषा का प्रयोग करता है, वरना बाकी सब तो अपने अलग प्रकार के ध्वनियों का, स्वरों का प्रयोग करते हैं ना, भाषा का प्रयोग कोई नहीं करता। The nature of language is such that its acquisition depends on the motivation of the learner towards learning it. भाई भाषा का ये नेचर जो है, भाषा का जो एक खासियत है कि भाषा जो है वो उसी को आती है जो व्यक्ति सीखता है, जो सीखने की कोशिश करता है। अगर मैं सपने में रोज़ सोचता हूँ मुझे अंग्रेजी सीखनी है, अंग्रेजी भाषा सीखनी है, और मैं अंग्रेजी किताबें ही ना पढ़ूँ, मैं अंग्रेजी का व्याकरण ही ना पढ़ूँ, तो अंग्रेजी भाषा मुझे आने से रही। जो सीखना चाहता है उसी को आता है। तो another factor that plays an important role in learning of a language is that environment in which a learner spends most of his time.
भाई जैसा वातावरण होगा वही डिसाइड करेगा कि हम कौन सी भाषा सीख रहे हैं। अगर आपको अंग्रेजी भाषा सीखनी है और आपके चारों ओर सब हिंदी बात बात कर रहे हैं, हिंदी में बोल रहे हैं, पढ़ाई भी हिंदी में जा रहा है, तो आप अंग्रेजी भाषा बहुत मुश्किल से सीखेंगे या फिर सीख ही नहीं पाएंगे। तो माहौल, इन्वायरमेंट होता है वो डिसाइड करता है कि आप क्या सीखेंगे, आप अपना अधिकतर समय किस माहौल में बिताते हैं, ये बताएगा आपको पढ़ाई के बारे में। ठीक, Every language carries certain characteristics. भाई हर भाषा में कुछ खास कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं that affect the way the language is learn and taught. और वो जो कैरेक्टरिस्टिक्स होंगे, वो जो गुण होते हैं, उस भाषा को प्रभाव डालते हैं कि उसे कैसे सीखा जाए। उदाहरण के तौर पर हिंदी भाषा सीखना अभी कोई आएगा तो थोड़ा सा आसानी नहीं जाएगा अंग्रेजी भाषा को, क्योंकि अंग्रेजी भाषा में भाई वहाँ सिर्फ अल्फ़ाबेट छब्बीस लेटर होते हैं, जबकि हिंदी भाषा में हम देखेंगे स्वर, व्यंजन, मात्राएं भाई मिला मिलाकर ऐसा हो जाएगा कि वो सीखना ही बहुत डिफिकल्ट जाता है। जी हाँ, अब देखोगे इंडियंस को बहुत आसानी से इंग्लिश आती है, लेकिन फॉरेनर्स को बहुत मुश्किल से हिंदी आती है। तो यही कारण है जो लैंग्वेज टीचर, जो भाषा वैज्ञानिक होते हैं, भाषा शिक्षक होते हैं, need to aware of this features as only then will be able to complete their task of teaching the language successfully. और अगर कोई शिक्षक जो भाषा पढ़ा रहा है, भाषा शिक्षक है, भाषा वैज्ञानिक है, तो उसे इन बातों के बारे में पता होना ही चाहिए, तभी जाके वो अपना सिखाने का कार्य पूरा कर पाएगा। तो स्टूडेंट्स ये हो गया सबसे most important question unit one से। जी हाँ, ये प्रोफेशन इंग्लिश First Year की यूनिट वन से सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स हो गए। अब हम आपसे मिलेंगे अगले वीडियो लेक्चर में, जहां हम बात करेंगे यूनिट टू की। तो स्टूडेंट्स ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल पर नया हो, सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। ऐसे वीडियोस बनाने के लिए बहुत मेहनत लगती है। मैं आपके लिए और भी वीडियोस बना के लाता रहूँगा। आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर जरूर रखिए। साथ ही साथ अपने क्लासमेट्स और फ्रेंड्स से शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक नॉलेज पहुँचाइए ताकि आपको भी नॉलेज गेन हो। और आप हमारा ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम की लिंक मिलेगी, वहाँ ज्वाइन कर सकते हैं, सोशल मीडिया से भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए स्टूडेंट, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए देखिए हमारा चैनल Study Class.